Family welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएँगे मटर पत्ता गोभी की बहुत सिंपल सी सब्ज़ी, जिसे बनाना बहुत आसान है और आप इसे किसी भी तरह के रोटी पराठा या पूरी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। और बहुत ही ईजी बहुत आसान और बहुत जल्दी बन जाती है। तो रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो please subscribe to my channel, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से ये ईजी सी मटर पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये पत्ता गोभी और मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा किलो पत्ता गोभी ली है और उसे इस तरह से कट करके रख लिया है। तो आधा किलो पत्ता गोभी है। उसके साथ मैंने 250 ग्राम मटर लिए हैं। देख सकते हैं आप लोग, ये फ्रोज़न मटर है, आप चाहें तो हरे मटर की भी बना सकते हैं। 250 ग्राम मटर है। चार से पाँच टेबल स्पून मैंने ऑयल लिया है। इसके साथ हमें चाहिए होगी हींग। घर का नॉर्मल जो एक चम्मच होता है, उससे एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है और इस लहसुन अदरक की रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोडेड है। एक बार बना के कैसे महीनों तक स्टोर कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग चेक कर सकते हैं। एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, उसे इस तरीके से चॉप करके रख लिया है रफली। दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, तीन हरी मिर्चें ली हैं। सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा लिया है और कुछ पाउडर मसाले हमें चाहिए होंगे। तो पाउडर मसालों में मैंने एक टीस्पून रेड चिली पाउडर लिया है, एक टीस्पून धनिया पाउडर लिया है, वन फोर टी स्पून हल्दी है, one four one four teaspoon गरम मसाला और वन फोर टी स्पून ही मैंने आमचूर पाउडर लिया है। तो चलिए फटाफट से ईजी सी सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने कढ़ाई रख दी है गर्म होने के लिए। इसमें ऑयल ऐड करेंगे और ऑयल को गर्म हो जाने देंगे। तेल गर्म हो गया है तो सबसे पहले हींग डालेंगे। तो दो से तीन पिंच मैंने हींग ली है क्योंकि पत्ता गोभी है वो फिर गैस बनाती है, तो इसलिए हम हींग डालेंगे। और इसमें डाल दिया ज़ीरा। ज़ीरा क्रैकल होने देंगे। साथ ही इसमें प्याज ऐड कर देंगे और प्याज को हल्का सा ट्रांसलूसेंट होने देंगे। प्याज ट्रांसलूसेंट हो चुकी है, इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, एक चम्मच जो लेके रखा था, और इसे भुनने देंगे। और इसके साथ ही जो हमने तीन हरी मिर्चें लेके रखी थी उन्हें भी काट लिया है, वो भी इसमें ऐड कर देंगे। और इसका लहसुन अदरक का कच्चापन खत्म होने तक इसको पका लेंगे। लहसुन अदरक भुन चुका है, कच्चापन एकदम खत्म हो चुका है, रॉ स्मेल चली गई है। साथ में जो हमने दो टमाटर काट के रखे थे उनको डाल देंगे इसमें। और साथ ही जो हमने पाउडर मसाले लेके रखे थे वो इसमें ऐड कर देंगे, सारे मिक्स करेंगे। और मसालों के साथ ही इसमें मटर ऐड कर देंगे ताकि जो मटर है हमारे वो मसाले भुनते भुनते एक साथ पक जाए मटर हमारे इसके साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम सॉल्ट ऐड कर देंगे।
मिक्स करेंगे। और मटर को थोड़ा पक, पकने तक इसको हम बिल्कुल लो हीट पर ढक के पकाएँगे दो से तीन मिनट के लिए और बीच बीच में स्टर करते रहेंगे। लो हीट पे यहाँ पे हमारी सब्ज़ी को पकते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और मैंने इसे बीच बीच में स्टर कर दिया था। तो देखिए, सब्ज़ी ने थोड़ा मॉइस्चर रिलीज़ करा था और अपने ही मॉइस्चर में पक रही थी ये। तो देखिए, अब हम इसमें जो पत्ता गोभी हमने कट करके रखी थी, वो इसमें ऐड कर देंगे। गाइस, बहुत सिंपल सी सब्ज़ी होती है, मगर बहुत अच्छा टेस्ट करती है। तो इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिक्स करेंगे अच्छे से। और मिक्स करके और इसे ढक के फिर लो टू मीडियम हीट पे दो से तीन मिनट तक पकाएँगे ताकि जो पत्ता गोभी है वो थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। देखिए, पत्ता गोभी हमने इसमें अच्छे से डाल के मिक्स कर दी है मटर के साथ। देखिए कितना अच्छा कलर लग रहा है। दो से तीन मिनट के लिए लो टू मीडियम हीट पे इसे ढक के पकाएँगे ताकि पत्ता गोभी थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए दो तीन मिनट बाद आपको मिलते हैं, बट उससे पहले please subscribe to my channel और रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिएगा। सब्ज़ी को लो टू मीडियम हीट पे पकते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और मटर पत्ता गोभी काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो गए हैं, देखिए। तो इस टाइम पे आप इसमें नमक मिर्च वगैरह टेस्ट कर सकते हैं, अगर कुछ कम लगता है तो आप एडजस्ट कर सकते हैं, देखिए। तो अब हम सब्ज़ी को कम्प्लीटली कुक होने तक पकाएँगे ताकि मटर और पत्ता गोभी अच्छे से गल जाए और पक जाए। ये देखिए कि पत्ता गोभी है, पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि काफ़ी मॉइस्चर रिलीज़ करती है तो इसे हमें अच्छे से पका लेना है, देखिए। तो चलिए इसको कम्प्लीटली कुक होने तक इसको हम पका लेते हैं दो से तीन मिनट और और बीच बीच में स्टर करते रहेंगे वरना नीचे से लग जाएगी। देखिए हमारी सब्जियाँ अच्छे से पक चुकी है। ये देखिए बहुत अच्छे तरीके से पक चुकी है। बस अब गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और बस एक मिनट के लिए इसको हाई फ्लेम पर भून लेंगे ताकि जो भी इसमें हल्का फुल्का मॉइस्चर है वो निकल जाए। एक मिनट तक हाई फ्लेम पे भूनने के बाद अब हम इसको सर्व करेंगे। तो देखिए तो चलिए हमारी सब्ज़ी पक चुकी है, इसको सर्व कर लेते हैं। तो देखिए, यहाँ हमारी सिंपल सी मटर पत्ता गोभी की बगैर बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनके तैयार है। इसको गार्निश कर लेते हैं तो इसको मैं गार्निश करूँगी थोड़े से हरा धनिया से। तो देखिए, सब्ज़ी को मैंने गार्निश कर दिया है। बनाने में जितनी ही आसान, खाने में उतनी ही टेस्टी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसी ईजी और अनदर रेसिपी के साथ तबस्सुम्स वर्ल्ड पे। Till then bye bye.